क्या आप भी जानतना चाहते हैं कि आपके मुवाइल नंबर से कितने जो मुवाइल नंबर है रजिस्टर्ड है यानि क्या आपके नाम पर कितने सीम चल रहे हैं अभी मार्केट में यह आप अगर पता करना चाहते हैं तो वीडियो को पुरा देखिएगा और अंतर देखिएगा ताकि आपको पता चल जाए कई सारे सीम ऐसे होते हैं जो आपके नाम पर लिए जाते हैं आपके नमबर से रेजिस्टर होते हैं लेकिन उसको आप नहीं चला रहे हैं वो क्या होता है किसी और भी काम में कोई दूसरा व्यक्ति आपका सीम को यूज़ करता रहता है और इसका फाइदा उठाता रहता है अगर आप भी उनमें से एक हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा हलो वाइस मैं समीर सुराज आपका स्वायत करता हूँ आपका अपना चैनल एस्टू समीर सुराज है आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आपके मोगाइल नंबर से कितने सीम रजिस्टर है यानि कि आप कर सकते हैं कि आपके मोवाइल यानि कि आपके नाम से कितना सीम अवी market में available है कि चल रहा है या आप इस वीडियो को देखने के लाद पताद कर सकते हैं इसके लिए आपको simply display पर आजाने है पर आने के बाद आपको क्या करना है गूगल पर जाना है और गूगल पर सर्च करना है टैफ कॉन टैफ कॉन सर्च करने के बाद आपको सबसे उपर में एक वेबसाइट दिखेगा वेबसाइट पर आप क्लिक करेंगे तो आप टैफ कॉन के जो अफिजियल वेबसाइट है उ इंटर करना है मोगाइल नमबर डालने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोगाइल नमबर पर एक OTP जाएगा यानि कि यो वन टाइम पासवर्ड उसको क्या करना यहां पर फिल करना है यहां पर फिल करने के बाद आपको फिर से इस प पर क्लिक करना है अगर नहीं ओटीपी गया है तो रिसेंट ऑफिक हचा आप rhymes कि जएगा औ है कि आपके सामने जो है जितना ही मौवाईल नंबर रहेंगा राजिस्टर आपके मौवाईल नंबर से वो के सामने आ जाएगा अगर आप चाहते हैं कि आपको अगर लगता है कि कोई सीम इसमें से आपका नहीं है यानि कि आप नहीं यूज़ कर रहे हैं तो आप जो ऑप्षन दिया गया है उस पर आप रिपोर्ट कर सकते हैं फस्क में लिखा हुआ है मतलब आपके नम पर सीम आया ह आप आपको लगता है कि इन में से कोई ऐसा सीम है जो आपका नहीं है तो आप क्या करेंगे इस इस नोट माई सीम पर क्लिक करेंगे और रिपोर्ट पर क्लिक कर देंगे आप जैसे हैं आप रिपोर्ट पर क्लिक कर देंगे तो यह क्या होगा रिपोर्ट हो जाएगा इसके पर काम शुरू हुआ है यानि कि जान परताव शुरू हुआ है यार नहीं सो चलिए उम्मीद है कि समझ गए होंगे तो मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक जहीं